हैलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल ग्यान सेरता रोज़त जानकारी में तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सफेद कपड़े रंगीन कपड़े हमें किस परकार से धुलने चाहिए कपड़ों के दाग हम कैसे चुड़ाएं तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे कि हमारी नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके कपड़ों की धुलाई करने से पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी होता है जैसे कि सर्फ या साबुन का इस्तेमाल कपड़ों के अनपात को ध्यान में रखते हुए करें बहुत ज़्यादा सिर्फ or शाबुन के इस्तेमाल से आपके कपड़ों पर नकारात्मक असर भी हो सकता है खास तोर पर जब आप सूती उनी या सिल्क के कपड़े दो रही है तो बहुत ज़्यादा सिर्फ का इस्तेमाल ना करें इससे सूती कपड़ों को काफी नुकसान होता है कपड़ों को बहुत गरम पानी में नहीं धोना चाहिए इससे वो सुकर सकते हैं अगर किसी खास कपड़े को हाँ से धोने के लिए कहा जाए तो उसे हाँ से ही धोना चाहिए कपड़ों को धोते समय कुछ बातों का ध्यान रखना बेहर जरूरी होता है कपड़ों को हमेशा उल्टा करके ही धुलें ताकि कपड़ों का रंग ना उड़े साथ ही कपड़ों को ब्लीच ना करें ब्लीच करने से कपड़े कमजोर हो जाते हैं कपड़ों का पीला पंदूर करने के लिए उस जगे पर निम्बू करस लगाएं और उसे ठंडे पानी में आधा घंटे के लिए रखें फिर उसे धोले साथ ही सफेद और रंगीन कपड़ों को अलग-अलग धोना चाहिए कपड़ों की धुलाई के वक्त दाग धब्बों को छुडाने पर विसेश ध्यान देना है कपड़ों को वासिक मसीन में डालने से पहले उन पर लगे दाग धब्बों को हांस से छुडा दे वासिक मसीन में दाग लगे कपड़ों को सीधे डालने से निसान और भी गहरा हो जा कॉलर के जिद्धि दाग को छुडाने के लिए निशान के ओपर थोड़ा सा सैम्पू कपड़ों के उपर डिटेर्जन डालने से ना सिर्फ कपड़े में डिटेर्जन चिपक जाता है बलकि उससे कपड़ों के फटने की भी आसंग करेती है और कपड़ों का रंग भी उड़ जाता है दाग धबों को दूर करने के लिए आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकती ह सोडा में थोड़ा सा पानी मिलाकर पेश्ट तयार कर लें इसे कपड़े पर लगे निसान के उपर लगाएं और टूथ ब्रस से स्क्रब करें पानी से धो लें आप वाशी मसीन में सर्फ के साथ थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दें कपड़ों से बद्बू हटाने के लिए तरकी बहुत ही अच्छी है सफेद विनिगर कपड़ों में चमक बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है इससे कपड़े चमकदार और मुलायम होते हैं कपड़े धोते वक्त सबसे आखरी में वासी मसीन में दो चमक सफेद विनिगर डाल दें इसके अलावा सफेद कमी पर अंड्राम्स के पसीने में लगे निशानों को हटाने के लिए सफेद विनिगर को इस्प्रे बोतल में डाल कर उस जगह पर इस्प्रे कर दें कपड़ों पर लगे दाग हटाने के लिए आप बोरेक्स पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकती हैं डिटरजन पाउडर के साथ लेड़ चमच बोरेक्स पाउडर भी डाले कपड़े खुसबूदार और फ्रेस हो जाएंगे साथ ही दाग धबों को हटाने में भी काफी मदद मिलेगी निबू की रस को कपड़े पर लगे निसान पर सीधे लगा सकती हैं लेकिन जादा अच्छा रेजल्ट पाने के तो दाग धबे जल्दी खतम हो जाएंगे और उसके निसान भी मिट जाएंगे तो फ्रेंड्स ये थे कपड़ों के धुलाई करते समय ध्यान देने वाली बातें तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें सेयर करें कमेंट करना त करें सेयर करें सेयर करें